नमस्कार मित्रों, Deshi Bhakti चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं, अगर आपको पाना है सरकारी नौकरी तो क्या करना होंगे उसके उपाय। कुछ वैदिक उपाय, कुछ टोटके मैं आपको बताने जा रहा हूं जो कि आपको ज़रूर करना चाहिए अगर आप ये काम करने के इच्छुक हैं तो। वीडियो में आगे जाने से पहले मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा या रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। दोस्तों, हर इंसान चाहता है कि उसकी अच्छी नौकरी हो या उसका जो कारोबार है वह बढ़ता रहे। अक्सर देखा जाता है कि अच्छा खासा पढ़ने के बाद भी नौकरी नहीं लग पाती है। कुछ ना कुछ अड़चन ऐसी आती है जिसकी वजह से नौकरी नहीं मिल पाती है। वेदों के अनुसार नौकरी मिलने में भी ग्रह नक्षत्रों का योग होता है, जिस वजह से आपके काम बढ़ते बनते बिगड़ते रहते हैं। यदि इस तरह की परेशानी आ रही है तो आप कुछ वैदिक उपायों को विश्वास के साथ करें, जिससे आपको अच्छी नौकरी तो मिलेगी ही, साथ ही आपकी हर तरह की अड़चनें भी दूर होने लगेंगी। अच्छी नौकरी और अच्छे कारोबार पाने के लिए घर में हनुमान महाराज की वह फोटो जिसमें वह उड़ रहे हों उसका चित्र घर पर लगाएं। सरकारी नौकरी प्राप्त करने के लिए गंगा जल को एक पीतल के लोटे में डाल दें, फिर इसमें चांदी की किसी भी तरह की धातु को इसमें डाल दें। फिर इस लोटे को अपने सिर के ऊपर से सात बार घुमाएं और इसे ईशान कोण में रख दें और ओम गंगाधराय नमः मंत्र का 21 बार जाप करें। सरकारी नौकरी प्राप्त करने के लिए आप हनुमान मंदिर में बैठकर इस दोहे को 108 बार जाप करें। कवन सो काज कठिन जग माही, जो नहीं होए तात तुम पाही। मैं फिर से बताता हूँ आपको, कवन सो काज कठिन जग माही, जो नहीं होए तात तुम पाही। इस अचूक टोटके को कम से कम 40 दिनों तक रोज करें, इससे आपका अच्छा फल ज़रूर मिलेगा। चंदन की माला से 11 बार ओम वक्रतुंडाय हूँ मंत्र का जाप करें। इस उपाय से भी सरकारी नौकरी मिलने के संकेत प्राप्त होते हैं। हर सोमवार के दिन शिवजी के मंदिर में जाकर शिवलिंग पर एक थैली कच्चा दूध और साबुत चावल चढ़ाएं और मन में उनसे अपने दिल की बात कहें। ऐसा करने से नौकरी मिलने में आ रही हर तरह की बाधाएं टल जाती हैं। 40 दिनों तक नित्य सुबह नंगे पैर हनुमान जी के मंदिर में जाकर उन्हें लाल गुलाब का फूल चढ़ाएं। यदि नौकरी ना मिल रही हो या मिलते मिलते रह जाती है तो शुक्ल पक्ष के महीने में गुड़ की सात डलियां और सात हल्दी की साबुत गांठे को एक रुपये का सिक्का किसी पीले वस्त्र यानी कपड़े में बांधकर सड़क या रेल लाइन के उस पार फेंक दें और मन में कहें काम को बोलें। इस उपाय से नौकरी मिलने की संभावना बढ़ जाती है।
रोज सुबह पक्षियों को दाना देने से रोजगार और नौकरी की संभावना बढ़ जाती है। हर शनिवार को ओम शनि शनिश्चाय नमः मंत्र का जाप 108 बार बारी बारी से जपे। इस उपाय से नौकरी मिलने में आ रही बाधा टल जाती है। नौकरी के लिए इंटरव्यू देने जाने से पहले सुबह स्नान करते समय बाल्टी या टब में हल्दी मिलाकर स्नान करें और प्रभु के सामने 11 अगरबत्ती लगाकर अपनी सफल होने की कामना करें। नौकरी के लिए इंटरव्यू देने के लिए घर से निकलते वक्त एक चम्मच दही में एक चम्मच चीनी मिलाकर घर से बाहर निकलें और ध्यान रखें कि घर से बाहर जाते समय सबसे पहले दायां पैर ही बाहर निकालें। यदि आप चाहते हैं कि सरकारी नौकरी ही मिले तो महीने के पहले सोमवार के दिन के सो पहले सोमवार के दिन सूर्य के ढलते समय सफ़ेद कपड़े में काले चावलों और कुछ दक्षिणा को बांधकर काली माता के मंदिर में दे दें। ऐसा आपको 11 महीने तक लगातार करना है। इस उपाय से आपको मनचाही नौकरी व सरकारी नौकरी के अवसर प्राप्त हो जाएंगे। सरकारी नौकरी व अपनी योग्यता के अनुसार नौकरी पाने के लिए साल में कम से कम तीन बार किसी गरीब को कंबल दान दें, आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। घर से नौकरी पाने के लिए जाते समय चना और गुड़ खाकर निकलें और रास्ते में किसी गाय को भी अपने हाथों से गुड़ चना खिला दें, आपका बिगड़ा हुआ काम बन जाएगा। तो मित्रों, ये था मेरा आज का वीडियो। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक ज़रूर करें। ये उपाय बहुत ही शानदार हैं, बहुत ही सटीक हैं और जिन्होंने इन उपायों को किया है उनको नौकरी सरकारी मिली ही है। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। सब्सक्राइब बटन के साथ में एक बेल का आइकन है, आप उसको ज़रूर दबाएं, इसको प्रेस करें। ये सेवा बिल्कुल निःशुल्क है, इसमें आपको किसी भी तरह का कोई भी शुल्क नहीं देना है। तो दोस्तों चलते हैं आप और मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय माता दी।